Kolkata के आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हैवानियत के बाद पूरे देश में इसको लेकर गुस्सा है। दोषियों को जल्द से जल्द सजा मिले, इसके लिए देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। दुष्कर्म हत्या मामले में मृत डॉक्टर के पिता ने इसी बीच मुआवजा लेने से इनकार कर दिया है। बता दें कि मृतक डॉक्टर के पिता ने कहा कि मैं ये मुआवजा नहीं ले सकता क्योंकि इससे उनकी मृत बेटी को दुख पहुंचेगा। उन्होंने कहा कि उन्हें अधिकारियों से बस न्याय चाहिए। पिता ने कहा कि मैंने मुआवजा लेने से मना कर दिया है। अगर मैं अपनी बेटी की मौत के लिए मुआवजा के तौर पर पैसे लेता हूं तो इससे मेरी बेटी को दुख पहुंचेगा, मुझे केवल न्याय चाहिए। आपको बता दें कि इस जघन्य बलात्कार और हत्या की जांच कर रही केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने गुरुवार को मृतक के परिवार से मुलाकात की। इसी बीच आपको बता दें कि बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee की अगुवाई में आज शाम kolkata में एक रैली निकाली जाएगी। RGKAR medical college and hospital में ट्रेनी डॉक्टर के साथ हुए अत्याचार के खिलाफ टीएमसी यह रैली निकालने जा रही है। आपको बता दें कि सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस और विपक्षी भाजपा दोनों शुक्रवार को विरोध प्रदर्शन करेंगी। मुख्यमंत्री Mamta Banerjee के इस्तीफे की मांग पर भाजपा kolkata सहित राज्य के सभी जिलों में धरना प्रदर्शन करने जा रही है। भाजपा महिला मोर्चा द्वारा मुख्यमंत्री के कालीघाट आवास तक कैंडल मार्च भी निकाला जाएगा। बता दें कि फिलहाल इस मामले की जांच सीबीआई कर रही है। Mamta Banerjee ने कहा है कि दोषियों को अगले रविवार तक फांसी दे देनी चाहिए। इसको लेकर उन्होंने सीबीआई को अल्टीमेटम भी दिया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि RGKAR medical college and hospital में डॉक्टरों का विरोध प्रदर्शन जारी है। डॉक्टरों का आरोप है कि बंगाल पुलिस ने इस मामले को ठीक से नहीं संभाला, वहीं इस घटना में सबूत भी नष्ट किए गए हैं। रैली की जानकारी देते हुए इसी बीच तृणमूल सांसद और प्रवक्ता डेरेक ओब्रायन ने कहा कि kolkata में एक युवती की हत्या और बलात्कार की घटना से अधिक क्रूर और जघन्य अपराध की कल्पना करना कठिन है। लोगों का आक्रोश पूरी तरह से समझ में आता है। मेरी संवेदनाएं और प्रार्थनाएं उसके परिवार के साथ हैं। उन्होंने कहा कि इस घटना पर सीबीआई को दैनिक अपडेट देना चाहिए। इस जांच के लिए बंगाल पुलिस को 17 अगस्त का अल्टीमेटम दिया गया था। यह अल्टीमेटम सीबीआई पर भी लागू होना चाहिए। आपको बता दें कि महिला डॉक्टर के साथ दुष्कर्म करने वाले आरोपी संजय राय को पश्चिम बंगाल में गिरफ्तार कर लिया गया है और उसे kolkata के सीजीओ कॉम्प्लेक्स में सीबीआई की विशेष अपराध शाखा से आज बाहर लाया गया। उसे मेडिकल जांच के लिए ले जाया गया है। इसी बीच केरल से लेकर बंगाल तक जो है वो इसको लेकर विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है। कोलकाता रेप पीड़िता के समर्थन में देश भर में डॉक्टर्स का प्रदर्शन लगातार जारी है। दिल्ली में राम मनोहर लोहिया अस्पताल में जूनियर डॉक्टर्स हड़ताल पर है और पीड़िता को जल्द से जल्द न्याय दिलाने की मांग कर रहे हैं। ऐसा ही कुछ पंजाब के जालंधर और अमृतसर में भी देखने को मिला है, जहां जालंधर के सिविल हॉस्पिटल में जूनियर डॉक्टर्स धरने पर बैठे हुए हैं। इसी बीच कलकत्ता हाईकोर्ट ने पश्चिम बंगाल के kolkata में आरजी कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में भीड़ के हमले को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई शुरू की है। बुधवार रात अस्पताल में विरोध प्रदर्शन कर रहे लोगों पर हमला किया गया और वहां तोड़फोड़ भी की गई। आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर देश भर में विरोध प्रदर्शन जारी है और इसी बीच अब पश्चिम बंगाल की सीएम Mamta Banerjee एक मार्च निकालने जा रही हैं। इसको लेकर भी जानकारी सामने आई है।